हम लोग सिर्फ फिशिंग करेंगे जिसके लिए हम यहां आये हैं समझे डाड डाड मैं तो पकड़ूंगा वेल और पेंगविन्स को ठीक एश इंचान जब पकड़ूगे तब देखेंगे बच्चे मन के कितने सचे होते हैं है ना हैरी सही कहा ना डाड बेख लेना सबसे ज्यादा पेंगविन्स को मैं बकड़ूंगा ठीक है ठीक है ममा को भी एक मर्मेट पकड़नी है है ना बेटा क्या समझाओं ममेज इमाजिनरी होती है मम असली नहीं होती एक दिन के पंगरा हजार उपे लगेंगे ये तो सच मुछ बहत ही महंगा है जरा सुनिये मैं आधे दिन का किराया आप से तीन हजार उपे ले सकता हूँ हाँ ठीक है तो फिर हम यही बोट लेंगे देखिये सेर इसमें चड़ने में बिल्कुल मत हिचक चाहिए ये वैसे ही गंदी लगती है पर ये बहुत मजबूत बोट है म्यूजिक सर आप तो बहुती बहादूरी इंसान लग रहे हैं मैं तो डालोग मारा था रुको जरा सबर गरो अब इन्हें अचानक क्या हो गया? पकड़ने के लिए बहुत सबर की जरुवत होती है कोई बात नहीं हम लोग कोशिश तो करी सकते हैं वो लोग वहाँ पर कितने मज़े कर रहे हैं और मैं या बैठा क्या कर रहा हूँ चलिए अब आप लोग फिशिंग ट्राइ कीजिए ओके अरे बहाँ वा ने भी इंकी तरही फिशिंग करूंगा यह अरणक यह अरणक लेंसे बहुत यह तोनि कशला थम दस्रेवाजू की झाल सुकती पाजिए!